गुड इवनिंग फ्रेंड्स, मैं इंद्रजीत आप सबके लिए फिर से एक टेंथ क्लास के लिए नया वीडियो लेकर आया हूं। इस वीडियो में आप देखेंगे समान्तर माध्य, बहुलक और माध्यिका, तीन चीजें मैंने आपको पहले ही क्लियर किया था, कैसे कैसे नंबर डिस्ट्रीब्यूट हो रहे हैं, दो अंक के अलग और चार नंबर के अलग। तो टोटल आपके कितने हो रहे हैं, छह अंक के इस चैप्टर से आने हैं। ओके, अब छह नंबर में से मैंने आपको दो अंक के जो क्वेश्चन आने हैं, समान्तर माध्य, माध्यिका और बहुलक, इसके विषय में आपको पहले ही जानकारी दे चुका हूं। अब आज जो हम करने वाले हैं क्वेश्चन, वो समान्तर माध्य के ही क्वेश्चन है, लेकिन ये चार अंक के आएंगे आपके एग्जाम में, बोर्ड एग्जाम में चार अंक के आएंगे ये। इसको कैसे सॉल्व करना है वो पूरा डिटेल मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। आप मेरे साथ जुड़े रहें, अंत तक बने रहें। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें यदि आपने सब्सक्राइब नहीं किया हो, और बेल आइकॉन का घंटा जरूर दबा लें। देखिए समान्तर माध्य के कैसे क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं, इस वर्ष कैसे क्वेश्चन आ सकते हैं, ये सारा जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाला है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम समान्तर माध्य के क्वेश्चन को कैसे करेंगे। ओके, देखिए दोस्तों, क्वेश्चन प्रश्न दो हज़ार उन्नीस में बोर्ड एग्जाम में पूछा गया है क्वेश्चन, सॉल्व कैसे करेंगे। सबसे पहले मैं आपको क्वेश्चन के बारे में बता दूं, क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन क्या बोलता है, एक उच्चतर माध्यमिक शाला के छोटे बड़े बच्चों के वजन के आंकड़े नीचे दिए गए हैं, इसका समान्तर माध्य आपको पता करना है। ठीक है, और आपके पास इस प्रकार आंकड़े दिए हुए हैं, वजन दे दिया गया है किलोग्राम में और बच्चों की संख्या दी हुई है। तो आप क्वेश्चन को समझ लें कि तीस किलोग्राम से लेकर चालीस किलोग्राम वजन के जो बच्चों की संख्या है वो कितने लोग हैं, ग्यारह लोग हैं। वैसे ही चालीस किलोग्राम से पचास किलोग्राम तक के बच्चों की जो संख्या है वो कितनी है, उनतीस है। और पचास से साठ किलोग्राम तक के बच्चों की संख्या सिक्स है, छह है। ओके, वैसा ही साठ से सत्तर तक तीन है और सत्तर से अस्सी तक एक बच्चे हैं। तो इसका सॉल्यूशन हमको करना है। देखिए कैसे सॉल्यूशन करेंगे अपन, क्या लिखेंगे, कैसा करना है, सारा चीज मैं आपको बताता हूं। बहुत ही इजी है, आप मेरे साथ जुड़े रहे, बने रहे। ओके, देखिए करना क्या आपको, सबसे पहले आपको कॉलम बनाना है। कैसे कॉलम बनाना है, देखिए सॉल्यूशन कैसे करते हैं इसका। सबसे पहले जैसा मैं कॉलम क्रिएट कर रहा हूं, आप भी क्रिएट कर लेंगे। सबसे पहले जो क्वेश्चन दिया है उसके अकॉर्डिंग ही कॉलम इसको बनाना रहता है। आप जैसे वजन दिया हुआ है इसमें तो वजन बना लेंगे, ये वजन किलोग्राम में दिया हुआ है, किलोग्राम में बना लीजिए। फिर बच्चों की संख्या दिया हुआ है तो बच्चों की संख्या बना लीजिए आप, बच्चों की संख्या, ठीक है। अच्छा, इसको एफ वन से शो करेंगे क्योंकि ये संख्या को प्रतीक करता है, ठीक है, इसलिए इसको क्या करेंगे अपन, एफ वन से शो करेंगे। इसके बाद क्या आता है आपका मध्य बिंदु, ये आपके लिए नया है ना, अभी बताऊंगा मैं ये क्या है। ओके, इसको अपन एक्स वन, ठीक है, इससे शो करेंगे। फिर लास्ट में आपका क्या होगा, एफ वन एक्स वन, ये आपका लास्ट रहेगा, ठीक है। तो ऐसे आप चार कॉलम बना लेंगे, कहीं दिक्कत नहीं होगा आपको। ये देख लीजिए, बहुत इजी कॉलम है आपके। दो तो आपके क्वेश्चन में ही दिए रहेंगे, दो आपको नए क्रिएट कर लेने हैं, ठीक है। अब देखिए करना क्या है, जो दिया है उसको लिख लीजिए आप। क्या क्या दिया है, थर्टी से फोर्टी, फिर क्या दिया है फोर्टी से फिफ्टी, उसके बाद क्या दिया है फिफ्टी से सिक्सटी, फिर क्या दिया है सिक्सटी से सेवेंटी, और फिर सेवेंटी से एटी, ये आपको दिया है। वैसा ही थर्टी से फोर्टी में कितने बच्चे थे, ग्यारह, उसके बाद उनतीस, उसके बाद सिक्स, उसके बाद थ्री और फिर वन। ओके, तो ये देख देख के आपको उतार लेने हैं, कहीं कोई दिक्कत नहीं आपको। अब बात आती है मध्य बिंदु की, ठीक है। क्या आती है, मध्य बिंदु। मध्य बिंदु को वर्ग प्रतीक भी कहते हैं। क्या बोलते हैं, वर्ग प्रतीक। यदि आपको ये नॉलेज भी होना चाहिए कि भाई मध्य बिंदु को ही क्या कहते हैं, वर्ग प्रतीक कहते हैं। अब मध्य बिंदु आपको निकालना कैसे है, तो मध्य बिंदु निकालने के लिए आपने क्लास नाइन्थ में भी पढ़ा है, तो वहीं से रिलेट करके मैं आपको बताता हूं। सबसे पहले मध्य बिंदु को निकालने के लिए आपको सीखना पड़ेगा कि उच्च सीमा क्या होता है और निम्न सीमा क्या होता है, ठीक है। तो मैं सबसे पहले क्लियर करूं कि उच्च सीमा और निम्न सीमा क्या है, तो उससे पहले वर्गांतर देखना पड़ेगा आपको। देखो जैसे ये वर्गांतर हो गया, ठीक है, इन दोनों का अंतर कितने का है, तीस और चालीस का डिस्टेंस क्या होगा, दस होगा, सो सिंपल। अच्छा, जो पहला नंबर का है वो कहलाता है निम्न सीमा। क्या कहलाता है, निम्न सीमा। और जो दूसरे नंबर का है वो कहलाता है उच्च सीमा। क्या कहलाता है, उच्च सीमा, ठीक है। ये पहले के लिए होगा। अब दूसरे के लिए फिर क्या होगा, ये जो पहले नंबर का है वो निम्न सीमा, दूसरा वाला उच्च सीमा, फिर से ये निम्न सीमा, उच्च सीमा, निम्न सीमा, उच्च सीमा, और ये निम्न सीमा, उच्च सीमा, इस टाइप का ये बनेगा, ठीक है। तो मध्य बिंदु निकालने का फार्मूला होता है आपका, मध्य बिंदु बराबर क्या होता है, निम्न सीमा, निम्न सीमा प्लस उच्च सीमा, upon two. Okay, तो आप देखेंगे इसमें निम्न सीमा क्या है, तीस है, और उच्च सीमा क्या है, चालीस है। ये दोनों को अपन जोड़ेंगे और दो से भाग देंगे तो तीस और चालीस कितना हो जाएगा, सत्तर। सत्तर को दो से भाग देना, दो से भाग देना मतलब किसी भी संख्या का आधा करना, आधा करना तो सत्तर का आधा क्या होगा, पैंतीस। Okay, so simple. तो मध्य बिंदु कितना आ गया, पैंतीस आ गया। ठीक है ना, कैसे निकालना समझ आ गया, कहीं कोई दिक्कत नहीं होगा आपको। अब जो मैं ट्रिक बताने जा रहा हूं वो आपके लिए सबसे बेस्ट ट्रिक है, इसका ही उपयोग करेंगे आप। ठीक है, देखिए सब में डिस्टेंस बराबर है, चालीस से पचास, पचास से साठ, साठ से सत्तर, सत्तर से अस्सी, सब में दस का डिस्टेंस है। ठीक है, तो पहले नंबर का आप निकाल लीजिए, उसके बाद सारे को दस दस बढ़ा दीजिए सेम। ठीक है, तो पैंतीस में आप दस जोड़ेंगे क्या आएगा, पैंतालीस आएगा, फिर क्या आएगा, पचपन आएगा, फिर क्या आएगा, पैंसठ आएगा, और फिर क्या आएगा, पचहत्तर आएगा। ये बन गया आपका मध्य बिंदु। देखिए कितना इजी हो गया आपके लिए। आपने एक निकाला, बाकी आप ही आप बन गया, कहीं कोई आपको दिक्कत नहीं होना है। तो इस टाइप के जो मैं ट्रिक बताता हूं आपको, उसका आप जरूर उपयोग करें, क्योंकि कैलकुलेशन आपका फास्ट होना चाहिए। एग्जाम तो तीन घंटे का ही रहेगा, उस तीन घंटे में आपको सारे क्वेश्चन सॉल्व करने रहेंगे। तो ये जो छोटा मोटा मैं ट्रिक आपको बता रहा हूं वो आप जरूर अप्लाई करें क्वेश्चन के साथ। ठीक है, तो ये हो गया आपका। अच्छा, बाय the way distance इसमें रहता पांच का, तो आप पांच पांच बढ़ाते, पैंतीस के बाद क्या आता, चालीस आता, फिर पैंतालीस आता, फिर पचास आता, ऐसे टाइप का वो आगे बढ़ता। ठीक है, तो ये हो गया आपका। अब आता है आपका F one into X one. कुल मिला के देखो ये एफ वन है और ये क्या है, एक्स वन है, तो दोनों का क्या होना है, यहाँ इंटू होना है, गुणा होना है, मल्टीप्लाई होना है। तो चलिए गुणा करते हैं दोनों का, क्या होगा, इसका गुणा करेंगे तो ग्यारह और पैंतीस का गुणा करना है, बहुत सिंपल है आपका, तीन और पांच और पांच तीन आठ। ठीक है, इस टाइप का आप गुणा करेंगे। ठीक है, सारा कैलकुलेशन आपको आना चाहिए, यदि आपका कैलकुलेशन ठीक नहीं है तो दिक्कत होना ही है आपको। चलिए इन दोनों का गुणा करेंगे तो क्या आएगा, देखिए उनतीस का पहाड़ा आपको आता नहीं, पैंतालीस का भी पहाड़ा आता नहीं। ठीक है, सिंपल जो अपन गुणा करते हैं वही मेथड से आप गुणा कर लेंगे, सब काम हो जाएगा। ठीक है, तेरह सौ पांच इसका आएगा। ठीक है, इसके बाद ये कर लीजिए आप, ये तो सिंपल है, पांच छह का तीस का जीरो हासिल तीन, और ये हो जाएगा फिर से पांच छह का तीस और तीन तैतीस। ठीक है, फिर इसका भी सिंपल हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, पांच तिया पंद्रह का पांच हासिल एक, और छह तिया अट्ठारह और एक उन्नीस। ठीक है, फिर एक के साथ मल्टीप्लीकेशन होगा तो वही अंक आएगा, कहीं कोई दिक्कत नहीं होना है। देखिए कितना सिंपल हो गया।
ठीक है, तो ये सारे लाइंस हैं जो आपको एकदम क्लियर कर लेने हैं। ठीक है, अब क्या करना है अपने को, योग करना है। क्या करना है, योग करना है। कैसे करेंगे योग, मैं आपको बताता हूं कि ये सबका आप टोटल कर लीजिए कितना है। तो नौ और एक दस, और ये भी हो गया दस, तो दस का जीरो, दस दस बीस हो गया ना, तो जीरो हासिल दो आएगा इसका, तो दो और एक तीन और दो पांच, तो इसका सम कितना हो गया, योग कितना हो गया, पचास हो गया। ठीक है, ये इसका योग हो गया पचास। ठीक है, इसको सम करने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि क्या है वो मध्य बिंदु है, लेकिन इसको आवश्यकता है सम करने का। इसका भी योग करिए, चलिए कितना आता है देखते हैं। देखिए इसका भी कैलकुलेशन कैसे करेंगे अपन, इसको टोटल करना है, सम करना है, बहुत सिंपल है। पांच पांच दस, पांच पंद्रह और पांच बीस का जीरो हासिल आएगा आपका दो, तो आठ दो दस, दस तीन तेरह, तेरह सात कितना हो जाएगा बीस, बीस और नौ उनतीस का नौ हासिल दो, फिर तीन दो पांच, पांच तीन आठ, आठ तीन ग्यारह और एक बारह का दो हासिल एक, तो एक और एक कितना हो जाएगा दो। ये आपका कैलकुलेशन हो गया। ठीक है, ये सारा आपका मैं सम कर दिया हूं। ठीक है, अब मैं आपको एक छोटा सा फार्मूला बस बताऊंगा, फिर आपका पूरा सॉल्यूशन हो जाएगा, आपका चार नंबर इसमें मिलना ही मिलना है। ठीक है, तो एक छोटा सा सिंपल सॉल्यूशन आप देखेंगे, समान्तर माध्य, समान्तर माध्य बराबर, या इसको x भी बोल देते हैं। ठीक है, तो इसका फार्मूला होगा आपका summation F one X one upon F one. Okay, ये आपका फार्मूला है। तो छोटा सा बेसिक फार्मूला है, कहीं कोई दिक्कत नहीं, आप फार्मूले तुरंत याद कर सकते हैं, आपके बुक में सारा चीज दिया हुआ है, कहीं कोई दिक्कत नहीं होना है। ठीक है, अब देखिए इसका वैल्यू ये आपका है, देखिए ये आपका समीशन F one x one है और ये क्या है आपका समीशन एफ वन है। ठीक, समझ आ गया ना। देखिए summation F one X one है और ये क्या है समीशन एफ वन है। क्यों है आपको एकदम क्लियर हो गया होगा, कहीं कोई दिक्कत नहीं है, बहुत इजी है। अब देखिए summation F one X one का वैल्यू क्या है आपका टू टू नाइन जीरो और ये क्या है आपका फिफ्टी है। तो देखिए जीरो और जीरो कैंसिल हो गए, आपके क्या क्या बचा two two nine upon five. अब देखिए पांच एकम पांच और पांच चौ बीस, यहां बचा दो आपका कितना हो गया उनतीस हो गया। ठीक है, तो पांच हम पच्चीस, फिर कितना बचा चार बचा, दशमलव लगाएंगे चालीस हो जाएगा। ठीक है, तो पांच अट्ठे चालीस, तो पैंतालीस दशमलव आठ ये आपका क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो इतना इजी आपका बनना है क्वेश्चन, कहीं आपको कोई दिक्कत नहीं होना है, आप इजिली टोटलिंग कर लेंगे। देखिए कुछ है ही भी नहीं, दो चीजें आपको पहले से दी हुई है, तीसरा निकालना मैंने आपको सिखा दिया, बहुत ही इजी है। चौथा क्या करना है आपको, सिर्फ मल्टीप्लाई करना है, ये दोनों का मल्टीप्लीकेशन करके लिखना है और लास्ट में इसका सम कर लेना है, इसका भी टोटल कर लेंगे और फिर ये बड़ा वाला पार्ट रहेगा हमेशा और ये हमेशा छोटा रहेगा। तो अपन जब भी डिवाइड करेंगे तो क्या करेंगे, छोटा वाला नीचे लिखेंगे और बड़ा वाला ऊपर लिखेंगे, ठीक है। और मैंने आपको फार्मूला भी क्लियर कर दिया है, ठीक है। तो जैसा आप समझना है समझ सकते हैं। अच्छा, लास्ट में आप क्या करेंगे, हमेशा लास्ट का लाइन आपको मालूम होना चाहिए, अतः करके आप जरूर लिखें ताकि आपको पूरे चार में से चार अंक मिले, ठीक है। तो अतः समान्तर माध्य, समान्तर माध्य, या पूरा क्वेश्चन भी आप लिख सकते हैं, मेरे पास थोड़ा जगह की कमी है तो मैं ऐसा लिख दिया हूं, या मैं यहां से समझा सकता हूं आपको कि यहाँ डायरेक्ट आप लिख सकते हैं अतः समान्तर माध्य कितना है, पैंतालीस दशमलव आठ किलोग्राम है, ठीक है, क्योंकि पूरा क्वेश्चन हमारा किलोग्राम में चल रहा था, ठीक है। तो इस टाइप के आपको बनाने हैं, बहुत ही सरल तरीका मैं आपको बता दिया हूं, आप इसका बार बार प्रैक्टिस करें, ओके। देखिए दोस्तों, अब बहुलक के क्वेश्चन हम कैसे सॉल्व करेंगे, तो ये क्वेश्चन लिख दिया हूं मैं, ठीक है, और आंसर भी। ये क्वेश्चन दो हज़ार उन्नीस में नहीं आया है ना, ये भी आप ध्यान रखेंगे। सिंपल से एक क्वेश्चन है, क्वेश्चन मैंने वही लिया है जो समान्तर माध्य में लिया है, क्योंकि देखिए प्रॉब्लम क्या है, आपको केवल सॉल्यूशन करने आना चाहिए, क्वेश्चन कुछ भी आए। और मैं आपको बता दूं आपकी जानकारी के लिए, बोर्ड एग्जाम में जो क्वेश्चन आते हैं वो बुक से क्वेश्चन बहुत कम रहते हैं, कुछ क्वेश्चन बोर्ड एग्जाम वाले स्वयं से बना के वैल्यू नए देते हैं आपको, जो शायद आपने पहले कभी सॉल्व नहीं किया हो, ऐसे क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में आएंगे, तो आप इसके लिए तैयार रहें। और इस वर्ष समान्तर माध्य का एक क्वेश्चन आना डेफिनेटली है, आप बेहिचक रहें, ठीक है। देखिए आपके पास तीन चीजें हैं, क्या क्या, समान्तर माध्य है, बहुलक है और माध्यिका है। तो चार नंबर का जो क्वेश्चन आएगा उसमें केवल दो चीजें आ सकती है, या तो समान्तर माध्य और बहुलक आ सकता है, या बहुलक और माध्यिका आ सकता है, या माध्यिका या समान्तर माध्य आ सकता है, क्योंकि अथवा में आना है तो ऊपर नीचे दे सकता है, ठीक है। तो ये आप जरूर ध्यान रखें कैसे क्वेश्चन आते हैं। तो इस बार मैं बोल रहा हूं कि समान्तर माध्य का क्वेश्चन आना है मतलब आना है, आप देख लीजिएगा, ठीक है। क्योंकि पिछले वर्ष क्या हुआ है, माध्यिका का क्वेश्चन आया और बहुलक का क्वेश्चन आया, तो इस बार डेफिनेटली आना ही है समान्तर माध्य क्वेश्चन, ठीक है। तो देखते हैं फार्मूला आपका बहुलक बराबर L plus F one minus F zero. अच्छा, F क्या है यहां? F मतलब फ्रीक्वेंसी, आवृत्ति, ओके, कितनी बार हुई है वो चीजें उसको। यहां फिर इंटू एच अपॉन में क्या है, two F one minus F zero minus F two. ठीक है, ये सारा डिटेल मैंने आपको लिख दिया है, देख लीजिएगा आप। देखिए L क्या होता है, L क्या लिखा है, बहुलक वर्ग की निम्न सीमा। तो सबसे पहले यही देखेंगे हम इस सारणी से कि बहुलक वर्ग आखिर है क्या। बहुलक का मतलब क्या, जो आंकड़े में सर्वाधिक बार आया हो। तो भाई सबसे बड़ा आंकड़ा आप देख लीजिए यहाँ क्या है, उनतीस है, बाकी तो सब छोटे हैं। तो सबसे ज्यादा बार क्या है, उनतीस आया है। ठीक है, तो ये हो गया आपका बहुलक वर्ग। ठीक है, अब आपको ये डिब्बा एकदम पकड़ के रख लेना है। ये देख लीजिए बहुलक वर्ग हो गया। तो L का मान क्या बोलता है, बहुलक वर्ग की निम्न सीमा। तो मैंने आपको बताया था जो पहले नंबर का है वो निम्न सीमा रहता है, दूसरे नंबर का उच्च सीमा होता है। तो बहुलक वर्ग का निम्न सीमा क्या हो गया यहाँ, फोर्टी हो गया, चालीस हो गया। ठीक है, ऐसे आपको फाइंड आउट करते जाना है। फिर क्या आपका एफ जीरो, तो वो क्या होता है, बहुलक वर्ग से ठीक पहले की बारंबारता। ठीक है, तो बहुलक वर्ग आपका ये है, उससे ठीक पहले की बोला है, मतलब ये होगा आपका एफ जीरो। ठीक है, अभी आप समझते जाइए, मैं सारा आपको ट्रिक बताऊंगा, आपको कहीं कोई दिक्कत नहीं होगा। अभी फार्मूले से आप समझ लीजिए बस। फिर क्या है आपका एफ वन, बहुलक वर्ग की बारंबारता, तो ये हो गया आपका एफ वन, बहुलक वर्ग है आपका। फिर एफ टू क्या है, बहुलक वर्ग के ठीक बाद की बारंबारता। ये देखिए ये बहुलक वर्ग था, ठीक बाद वाला ये होगा आपका, तो ये हो गया आपका एफ टू हो गया। फिर एच, वर्ग अंतराल की माप। तो भाई वर्गों का अंतर कितना है देखिए ना, चालीस और पचास के बीच का अंतर क्या होगा, दस होगा। तो यही तो आपका वर्ग अंतराल है। वर्ग अंतराल निकालने का एकदम छोटा फार्मूला क्या, उच्च वर्ग सीमा में निम्न वर्ग सीमा को आप घटा दीजिए, निकल जाएगा। तो पचास में से चालीस घटाएंगे तो क्या आएगा, दस आएगा। ये आप सिंपली देख सकते हैं डिस्टेंस, तो ये आपका हो गया दस। ठीक है, बहुलक वर्ग ठीक बाद कितना है, सिक्स हो गया, ये हो गया आपका उनतीस और ये हो गया आपका इलेवन। देखिए पूरा वैल्यू आ गया, फार्मूले में बस वैल्यू पुट अप कर देंगे, आपके आंसर बन जाते हैं। ठीक है, अब फार्मूला कैसे याद रखें हम, ये भी मैं आपको बताने जा रहा हूं। देखिए कैसे फार्मूला याद रखते हैं अपन। देखिए मैं आपको कुछ कोड बता रहा हूं, उस कोड से आप याद रखेंगे। आप इस फार्मूले में देख पा रहे होंगे कि प्लस यहां बस है और कहीं भी प्लस नहीं है, देख लीजिए आप। ओके, अब ये देखिए आपका एफ वन है और ये क्या है, एफ जीरो है, तो ये आपका देखो सब जगह तो एफ है, कहीं एक्स वाई जेड तो है ही नहीं है, एफ ही है सब जगह, ठीक है। तो ये कोड बनता है आपका टेन, ऊपर का देखिए वन और जीरो करके मैंने कोड बना दिया टेन। तो आपको एकदम क्लियर रहेगा, जब भी आप लिखेंगे टेन लिखना है तो क्या लिखेंगे, F one minus F zero. देखो वन और जीरो करके टेन बनेगा, ठीक है। अच्छा, ये नीचे का कोड क्या होगा आपका, ये वन है और ये जीरो है और ये टू है, वन जीरो टू, ये आपका कोड बन गया, ठीक है। तो आपको कहीं कोई दिक्कत नहीं होगा लिखने में, आप दिमाग लगा लेंगे लिखते टाइम में क्या होगा टू एफ वन, क्योंकि आपको एक सौ दो लिखना है, तो अब फिर नेक्स्ट क्या आएगा, जीरो आएगा, फिर क्या आएगा, टू आएगा। ये आपको ट्रिक के साथ बनाना है फार्मूला, ठीक है। तो वन जीरो टू, अरे हो गया आपका टेन। इस ट्रिक के साथ ये फार्मूला आप याद रखेंगे, ओके। अब मैं एक चीज और क्लियर करता हूं आपको। देखिए ये है क्या, कई बच्चों को तो यही निकालने में दिक्कत हो जाती है, तो ये भी मैं आपको बता देता हूं। कैलकुलेशन आपका क्या है, सबसे पहले आप देखिए कि बहुलक है क्या, सर्वाधिक जो भी रहेगा वो आपका क्या कहलाएगा, एफ वन कहलाएगा। ये देखिए सबसे ज्यादा क्या है, उनतीस है, तो आपका एफ वन कहलाया। तो भाई वन से पहले क्या आएगा, जीरो आएगा, और वन के बाद क्या आएगा, टू आएगा। सो सिंपल, ठीक है। देखिए ये वन है ना, तो वन के पहले क्या आएगा, जीरो आएगा, और वन के बाद क्या आएगा, टू आएगा। तो ये भी हो गया आपका। सबसे पहले आपको एफ जीरो लिखना है, फिर एफ वन, फिर एफ टू, हो गया। तो ये आपका एक छोटा सा ट्रिक बन गया। दूसरा ट्रिक मैंने आपको ये बता दिया, तो आपको कहीं कोई दिक्कत नहीं होना है, आप आसानी से इसको सॉल्व कर सकते हैं। देखिए इसको कैलकुलेट कैसे करें, कैलकुलेट करना भी तो बहुत बड़ी बात है ना। देखिए कैलकुलेशन कैसे करेंगे, तो सभी वैल्यू तो हमको पता है, तो वैल्यू को पुट अप करिए पहले। देखिए L क्या होता था, निम्न सीमा है, तो निम्न सीमा क्या है हमारा, चालीस है। उसके बाद ब्रैकेट है, ब्रैकेट लगा लीजिए, एफ वन, एफ वन का वैल्यू क्या है, ट्वेंटी नाइन है, माइनस एफ जीरो क्या है, इलेवन है, फिर टू, एफ वन का वैल्यू क्या है, फिर से ट्वेंटी नाइन है, फिर एफ जीरो का वैल्यू क्या है, इलेवन है, फिर माइनस एफ टू की वैल्यू क्या है, सिक्स है, इंटू एच, एच मतलब वर्ग अंतराल, तो भाई दोनों का डिस्टेंस कितना है, टेन, ये सो सिंपल। अब फोर्टी प्लस, देखिए दोनों को माइनस कर लीजिए आप, तो नौ में से एक घटेगा क्या आएगा, आठ आएगा, और दो में से एक घटेगा तो एक आएगा, ठीक है। देखिए कैलकुलेशन करना आपको आना चाहिए, बहुत इजी कैलकुलेशन आपको करना रहेगा, ठीक है। <clears throat> फिर उनतीस और दो का गुना होगा तो उनतीस दूनी कितना होता है, अंठावन, माइनस, देखिए दोनों माइनस में, ये भी माइनस में, भी माइनस में, तो माइनस माइनस क्या होता है, प्लस होता है, लेकिन चिन्ह किसका लगेगा, माइनस का लगेगा। तो ग्यारह और छह कितना हो जाएगा, सत्रह, ओके, और इंटू टेन। देखिए जैसा मैं कैलकुलेट करूं वैसा ही कैलकुलेट आपको करना है, ठीक है। फिर फोर्टी प्लस, अब इसमें माइनस कर लीजिए आप, आठ में से सात गया कितना एक आएगा, फिर पांच में से एक घटेगा कितना आएगा, चार आएगा, इंटू टेन। ओके, तो देखिए कितना सिंपल कैलकुलेशन मैं कर रहा हूं आपके लिए। तो आप कैलकुलेशन कैसे करना है बिल्कुल आप ध्यान दें, ठीक है। अब क्या करेंगे, सबसे पहले इन दोनों का इंटू कर लें आप, फोर्टी प्लस, देखिए इन दोनों का इंटू करेंगे कितना हो जाएगा, वन एट्टी हो जाएगा, क्योंकि अट्ठारह और दस का गुणा होगा एक सौ अस्सी हो जाएगा, बट्टे में क्या रहेगा आपका इकचालीस, ठीक है। देखिए आपको सॉल्व करना है ना, तो आप पहले ये पूरा ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे, फिर लास्ट में इसके साथ सिर्फ प्लस करना है आपको, ये आप ध्यान रखेंगे। नहीं तो आप क्या करेंगे, फिर इधर तिर्यक गुणा करेंगे और फिर ऐसा सॉल्व करेंगे, आपका पूरा सिस्टम गड़बड़ हो जाएगा और आंसर भी गलत आ सकते हैं, ठीक है। तो ये बेस्ट सॉल्यूशन है आपका कि आप पहले इसको डिवाइड कर ले, उसके बाद जो भी आंसर आएगा उसके साथ प्लस कर लीजिएगा, आपका आंसर आ जाएगा। चलिए डिवाइड कर लेते हैं अपन। इकतालीस से आपको क्या करना है, डिवाइड करना है किसको, एक सौ अस्सी को, ठीक है। देखिए डिवाइड करके मैं आपको बता देता हूँ, इकतालीस से आपको डिवाइड करना है तो कितने बार में जाएगा ये, ये जाएगा आपका फोर टाइम में, ठीक है, फोर, और ये हो जाएगा चार चौक सोलह, ठीक है। फिर माइनस कर लेंगे तो दस में से चार घटेगा कितना आएगा, छह, और ये फिर सात में से छह घटेगा तो एक। फिर यहाँ दशमलव लगाएंगे तो यहाँ जीरो लग जाएगा। फिर कितने टाइम में जाएंगे, थ्री टाइम में जाएंगे तो तीन और तीन चौक बारह, ठीक है। फिर कितना आएगा यहाँ, सात आएगा, ये कितना हो जाएगा, पांच में से दो घटेगा तीन आएगा, ठीक है। फिर दशमलव तो लग गया है तो मैं जीरो लगा सकता हूँ, कहीं कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो नाइन टाइम में जाएगा ये, कितना जाएगा नाइन और नौ चौक छत्तीस, ओके। इसे माइनस कर लेंगे आप, कितना आएगा, वन आएगा, ठीक है। और ये आपका हो जाएगा जीरो जीरो, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। तो आपको दशमलव के बाद केवल दो अंकों तक लेना है, तीसरा चौथा अंक लेने की आवश्यकता बिल्कुल भी नहीं है। तो ये हो जाएगा आपका फोर्टी प्लस क्या आएगा four point three nine, okay. अब इसको प्लस करेंगे क्या आएगा forty four point three nine K G, ये आपका आंसर है, ठीक। तो ऐसे सिंपल कैलकुलेशन आपको करना है, आप बिल्कुल ये ध्यान रखेंगे कि सबसे पहले आप इसको डिवाइड कर लेंगे और फिर लास्ट में आप प्लस करेंगे, नहीं तो आप इसको ऐसा मल्टीप्लीकेशन करके सब गड़बड़ कर सकते हैं। तो भाई ऐसा आप नहीं करेंगे, ये आपके लिए ट्रिक है मेरा छोटा सा, ठीक है। तो विशेष ध्यान देंगे सॉल्व करते समय। बाकी आपको कहीं कोई दिक्कत हो तो आप मुझे जरूर कमेंट्स कर सकते हैं, ओके। सिंपल कैलकुलेशन मैं आपको करके बता दिया हूं, ठीक है।
दोस्तों अब माध्यिका के क्वेश्चन देखते हैं हम। क्वेश्चन है आपका, किसी स्कूल में दसवीं कक्षा की लड़कियों की ऊंचाई इस प्रकार दी गई है। तो ऊंचाई किस प्रकार दी गई है आपको बताता हूं। देखिए ऊंचाई सेंटीमीटर में दी है, एक सौ पैंतीस से एक सौ चालीस तक लड़कियों की संख्या कितनी है, एक है। वैसा ही एक सौ चालीस से एक सौ पैंतालीस तक दो है, और फिर एक सौ पैंतालीस से एक सौ पचास तक ग्यारह है, और एक सौ पचास से एक सौ पचपन तक नाइन लोग हैं, और एक सौ पचपन से एक सौ साठ तक सेवन गर्ल्स। ठीक है, ये लड़कियों की संख्या है। ठीक, तो इसका हमको क्या करना है, माध्यिका फाइंड आउट करना है। ओके, देखिए सॉल्यूशन कैसे लिखते हैं इसका, तो करना कुछ नहीं है, जो मैं बता रहा हूँ वैसे ही एकदम सिंपल सा, कुछ ज्यादा है नहीं इसमें करने का। तो देखिएगा कैसे करते हैं। सबसे पहले हमको इसको लिए भी कॉलम बना लेना ऐसा। तो पहला कॉलम जो आपका क्वेश्चन है ऊंचाई किसमें है, सेंटीमीटर में, तो ऐसा कॉलम बना लेंगे। फिर क्या आपका लड़कियों की संख्या, लड़कियों की संख्या। फिर आपका एक नया क्रिएट करना है आपको, संचयी बारंबारता। ओके, संचयी बारंबारता आपको क्या करना है, नया क्रिएट कर लेना है, इसको सी एफ बोलते हैं। ठीक, देखिए ऊंचाई सेंटीमीटर में दी हुई है, उसको हम लिख लेंगे वर्ग अंतराल को कितना दिया, एक सौ पैंतीस से एक सौ चालीस, फिर आपका एक सौ चालीस से एक सौ पैंतालीस, एक सौ पैंतालीस से आपका एक सौ पचास, पांच पांच का अंतराल दिया हुआ इसमें सब में देख लीजिए, फाइव फाइव का डिस्टेंस है सब में। एक सौ पचास से एक सौ पचपन और एक सौ पचपन से एक सौ साठ। अब वैल्यू लिख लीजिए, क्या क्या वैल्यू दिया है। फर्स्ट आपका वन, फिर टू, फिर इलेवन, फिर नाइन और फिर सेवन। ये करना कुछ नहीं है, जो दिया है उसको आपको लिख लेना है। अब इसमें नया क्रिएशन क्या आपका, संचयी बारंबारता। देखिए बनाते कैसे संचयी बारंबारता, बहुत इजी है, जो मैं पैटर्न आपको बता रहा हूँ वो आप फॉलो कीजिए, इजिली बनता है। देखिए वन है तो आप पहला नंबर वन ही लिख लीजिए। देखिए ये लाइन आप खींचिएगा नहीं एग्जाम में, मैं आपको समझाने के लिए बता रहा हूँ। अब देखिए करना क्या है, ये वाले वन से इसको प्लस कीजिए, कितना आएगा, वन प्लस टू थ्री आएगा। फिर थ्री प्लस इलेवन करेंगे कितना आएगा, फोर्टीन आएगा। फोर्टीन प्लस नाइन करेंगे कितना आएगा, फोर्टीन और नाइन ट्वेंटी थ्री, फिर ट्वेंटी थ्री प्लस सेवन करेंगे कितना आएगा, थर्टी आएगा। तो इस टाइप का आपको करना है। संचय बारंबारता बहुत इजी निकलता है। पहला वाला सेम लिखिए, फिर इसको प्लस करके आंसर लिखिए, फिर इसको प्लस कर दीजिए आंसर, फिर इसको प्लस करके आंसर, और फिर इसको प्लस करके आपका आंसर। ठीक है, बहुत इजी है, कुछ भी नहीं है, बस ऐसा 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 सांप बना दिया। ठीक है, तो ये इजी कैलकुलेशन आप कर लेंगे। ओके, बहुत इजी है। देखिए यहाँ एन अपॉन टू हम कैसे फाइंड आउट करेंगे, तो यहाँ आपको लिखना है यहाँ n upon two is equal to, देखिए एन होता क्या है, एन मतलब होता है प्रेक्षण, ठीक है, प्रेक्षणों की संख्या। देखिए ये टोटल जो आपका आया है क्या आया है लास्ट में थर्टी, तो एन की वैल्यू हो गई आपकी थर्टी, थर्टी अपॉन टू करेंगे क्या आ जाएगा आंसर हमारा फिफ्टीन। ओके, अब ये जो आपका फिफ्टीन आया है, ये पंद्रह जो आया है आपका, वो ये संचयी बारंबारता में किसके अंतर्गत आएगा ये आपको बताना है। तो देखिएगा फिफ्टीन है तो आप चेक कर लिए, वन में फिफ्टीन तो आएगा नहीं, उसके अंतर्गत कभी आएगा नहीं, थ्री में भी नहीं आ सकता, फोर्टीन में नहीं आ सकता क्योंकि फिफ्टीन तो बड़ा है फोर्टीन से, तो आएगा किसके अंतर्गत, इसके अंतर्गत आएगा। ओके, तो आपको लिखना पड़ेगा अतः यह वर्ग अंतराल, वर्ग अंतराल, अब वर्ग अंतराल किसके अंतर्गत आ रही है, एक सौ पचास से एक सौ एक सौ पचास से एक सौ पचपन के अंतर्गत अंतर्गत आता है। ओके, अंतर्गत आता है, ठीक है। अतः माध्यिका का फार्मूला क्या होगा, माध्यिका बराबर फार्मूला है आपका L into N upon two minus C F upon N sorry F into H. Okay, अब ये है क्या, L माध्यिका वर्ग की क्या होगी, निम्न सीमा, तो माध्यिका वर्ग ये है आपका, तो ये आपका L का वैल्यू हो गया एक सौ पचास, ठीक है। फिर n upon two तो हम पहले से फाइंड आउट करके रखें फिफ्टीन। अब सी एफ क्या है, तो सी एफ क्या होगा, जो आपका माध्यिका वर्ग है किसके अंतर्गत आ रहा है, तेईस के अंतर्गत आ रहा है, तो माध्यिका वर्ग के ठीक पहले की संचयी बारंबारता, ये हो गया आपका सी एफ की वैल्यू। ओके, अब क्या बचा एफ, तो एफ मतलब होता है फ्रीक्वेंसी, बारंबारता, तो सर्वाधिक बारंबारता भी किस में आ रहा है अपना, नाइन में आ रहा है, ये है आपका, यही लाइन है, आपको लाइन को लेके चलना है, ठीक है।
फिर क्या बचा एच, एच क्या है आपका वर्ग अंतराल, तो भाई एक सौ पचास से एक सौ पचपन का डिफरेंस क्या है, अंतर क्या है वर्गों का, पांच का डिफरेंस है बस, ठीक है। सारा वैल्यू फाइंड आउट हो गया, तो अपन यहां लिख लेंगे अतः L is equal to one fifty, फिर एन अपॉन टू आपका क्या है फिफ्टीन है, और बच गया आपका सी एफ, तो सी एफ हमने क्या फाइंड आउट किया है फोर्टीन। देखिए सी एफ निकालने के लिए आप ध्यान रखेंगे ना, ये वैल्यू आप नहीं लेंगे, जो भी आपका माध्यिका <coughs> वर्ग अंतराल होगा उसके ठीक पहले की संचयी बारंबारता को आपको सी एफ लेना है, ठीक, ये आप ध्यान रखेंगे। इसके बाद क्या आपका एफ, एफ का वैल्यू देख लेंगे, एफ क्या है आपका नाइन है, ठीक है, और एच, एच कितना है आपका, ये आपका एच, दोनों का डिफरेंस कितना है पांच का है, ठीक। तो इस प्रकार वैल्यू निकाल लेंगे। अब वैल्यू को सिर्फ पुट अप करना है आपको, तो आप रख लीजिए वन फिफ्टी इंटू, सॉरी यहाँ प्लस होगा शायद, ओके क्या है वहां प्लस, तो one fifty plus N upon two, तो एन अपॉन टू मतलब इधर से वैल्यू आप देख लेंगे कितना निकाले अपन, पहले से फिफ्टीन निकाल चुके हैं। सी एफ की वैल्यू क्या है आपका फोर्टीन है, अपॉन एफ की वैल्यू क्या है नाइन है, और एच की वैल्यू है आपकी फाइव। ओके सॉल्व करिए इसको, कुछ भी तो नहीं है इसमें। फिफ्टीन में फोर्टीन माइनस होगा क्या आएगा one upon nine into five. Solve करते जाइए बस, कुछ नहीं, पांच एकम पांच बटे नौ। अब इसको डिवाइड कर लीजिए, फिर इसके साथ लास्ट में प्लस करना है आपको। तो नाइन से हम किसको डिवाइड करने वाले हैं फाइव को, तो सबसे पहले जीरो बार जाएगा, घटाएंगे पांच आएगा, फिर दशमलव लगाएंगे पचास हो जाएगा, ठीक है। फिर नौ पंचे कितना होता है पैंतालीस होता है, कितना बच जाएगा यहाँ से पांच, ठीक है, फिर जीरो, नौ पंचे पैंतालीस, ठीक है। ये तो आपको दशमलव के दो स्थान तक बस लेना है। तो इसका वैल्यू आया कितना एक सौ पचास प्लस यह है जीरो दशमलव पांच पांच, ठीक है। दोनों को टोटल कर लेंगे तो हमारा आंसर, फाइनल आंसर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका one fifty point five five. Okay, ये हमारा फाइनल आंसर हो गया, ठीक है। तो बहुत इजी टर्म में बन रहा है आपका, ठीक है। सारा कंडीशन सेंटीमीटर में था तो सेंटीमीटर इसका आंसर में भी लिख लीजिएगा। तो इस टाइप के आपके क्वेश्चन बनने वाले हैं, कहीं आपको कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। एक बार आप इसको और देख लीजिए कैसे टाइप का आपको वैल्यू को लेना रहेगा। फार्मूला आप याद कर लीजिएगा, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, फार्मूला तो बहुत छोटा सा फार्मूला है उसमें, ठीक है। उसमें ट्रिक की भी आवश्यकता नहीं फार्मूला में, बहुत ईजी है।
तो आप ये ध्यान रखें, बस सबसे पहला काम है आपका ये ऐसा सारणी बना लेना है आपको। तो ये दो टर्म तो आपके क्वेश्चन में आपको मिल जाएंगे, तीसरा टर्म आपको निकाल लेना है संचयी बारंबारता करके। तो पहला आपका एकदम सेम टू सेम जो रहेगा, वन है तो वन, टू है तो जो भी रहेगा नंबर उसको आप लिख लीजिए, फिर उसको प्लस करते जाइए, ऐसे ऐड कर करके आंसर लिखते जाइए। फिर जो भी आंसर आता है आपका फाइनली लास्ट में उसका क्या करेंगे आप हाफ कर देंगे, ठीक है, एन अपॉन टू करना है आपको, हाफ करना है। तो जो भी आंसर आएगा जैसे फिफ्टीन आया, अच्छा बाय the way यहां आता फोर्टीन, तो फोर्टीन किसके अंतर्गत आता है, ये तो फोर्टीन है ही, तो उसी के अंतर्गत आ जाता वो, ठीक है। ये फिफ्टीन है और फोर्टीन से ज्यादा है इसलिए किसमें आया वो ट्वेंटी थ्री में आया। बाय the way यहां आता ट्वेंटी फोर, तो ट्वेंटी थ्री के अंतर्गत तो आएगा नहीं ट्वेंटी फोर, किसके अंतर्गत आता वो, ये थर्टी के अंतर्गत आ जाता। तो ये चीजें आपको क्लियर समझ आना चाहिए बस, और कुछ है नहीं इसमें, ये लाइन आपको लिखना है बस, ठीक है। तो ये जो भी रहेगा उसके हिसाब से आपको क्या करना है, वर्ग अंतराल इधर डिफाइन करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये हो गया आपका फिर फार्मूला, फार्मूला से फिर वैल्यू पुट अप करेंगे और आपका आंसर आ जाएगा, सॉल्व करेंगे तो, ठीक है। कहीं कोई दिक्कत नहीं है, बहुत इजी टर्म में आपको बता दिया हूं, इजिली बनता है, ठीक है। Thank you very much.